वल नया लुक तेजस्वी प्रकाश की आप जरूर देखना चाहें के बिग बॉस सीजन 15 का किताब जीतने के बाद अब तक टीवी शो सलसला बदगते रिष्टो का स्वरागनी और पहरेदार पियाकी में काम कचुकी तेजस्वी का नया लुक सेजलिंग हाट उनका अवतार एक्षा धारी नागिन के रूप में सामने आ गया है टीवी की दुनिया से ट्रेंडिंग स्पेशल अपडेट नागिन सेजन 6 को लेकर हम लाए है आपके बिश्वल आप सबका एक्साइटमेंट और बढ़ जाएगा ये देखकर कि तेजस्वी वाके में कितनी जादा अलग लग रही है तेजस्वी इस बार जो है बहुत अलग अन्दाज में नज़र आएंगी कहानी की ऐसी दिखाई जाएगी जिसमें कहानी में बहुत ही जादा फेल बदल किया गया है तेजस्वी प्रकाश ऐसी नागिन करोर पे कर रही है जो पूरी दुनिया को बचाने के लिए आएंगी यहा हम पूरी दुनिया को एक इसी महममारी से जिससे पुरी दुनिया भर में जहर की तरहा वाइरस फैला देखिए ये स्पेशल अपडेट तेजस्वी करनाया ओतार टीवी शो नागीन की बात करें कि हम जी है नागीन सीजन 6 लौट आ रहा है आप सब के बीच प्रोमो ने सब को काफी एक्साइटेड कर दिया वल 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 नागीन सीजन 6 के प्रोमो के कुछ लुक्स हम आपके बीच लेकर आए हैं कन्फर्म है बिग बॉस विनर तेजस्वी प्रकाश इस शो में नज़राईं की जिनका बहुत ही खास अंदाज आग को देखनी को मिलेगा वल अब तक मौनी रोय से लेकर अदाहांट से लेकर निया शर्मा से लेकर इस शो में रश्मी दिसाइट तक लजराई इसके अलाबा सुर्भी जो ती भी काफी पसंद की गई शो में लेकिन अब जो है तेजस्वी प्रकाश जो पहले भी टीवी शो में काम कर चुकी है सिलसला बदलते रिष्टो कास से लेकर सुरागनी तक में उन्होंने बिग बॉस का खिताब जिता करन कुंद्रा से लेकर शमिता प्रतीक निशान सत को पचारा और अब वो बिग बॉस के बाद टीवी शो नागीन में कलर्स में ही नज़र आएंगे जिसमें लोग उनका रिवील हुआ है ये कुछ लोग्स आप देख सकते हैं काफी पसंद किया जा रहा है तेजस्वी किस लोग को आप भी कॉमेंट कीजिए नई नागिन बन कर आप सब की फेवरिट तेजस्वी क्या आप सब को पसंद आएंगी क्या एकता कपूर इस पैसले से आप खोश है तो नागिन सीजन 6 में तेजस्वी का वतार कैसा होगा गोल्डेन इस ट्रस में तेजस्वी कितनी आप को पसंद आई है ये सब आप हमें कॉमेंट बॉक्स में अब बताएं क्या मोनी रॉय को रिपलेस कर पाएंगी तेजस्वी क्या सुर्भी जोती निया शर्मा की ही तरह अपनी अलग पहचान बना पाएंगी तेजस्वी नागिन की रोल में कितने फिट है ये एक्प्रेस हमें जरूर बताएं कॉमेंट बॉक्स में नमस्कार